आज की डेट है 9 फरवरी 2023। UPSC pre को 107 दिन 107 डेज रह गए हैं। In this remaining days we will cover entire previous year question, mostly after 2011, because 2011 के बाद के पीवाई को करना उसकी कोई रेलेवेंस रह नहीं जाती है, बिकॉज सिलेबस काफ़ी चेंज हो चुका है और पहले की क्वेश्चन और अब की क्वेश्चन में काफ़ी डिफरेंसेस हैं। और उसके बाद आपको अच्छे से पता होगा कि पीवाईक्यू कितना इम्पोर्टेंस है UPSC की जर्नी में। देखिए, पीवाईक्यू से आपको डायरेक्ट प्री में खास करके मेंस में तो बहुत ज़्यादा ये पीवाईक्यू की वैल्यू हो जाती है। प्री में वो डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, बट आपके पास जो जो स्टेटमेंट दिया रहता है 1 2 3 4 5 स्टेटमेंट, ये स्टेटमेंट मस्ट अपीयर होता है in the next year of examination by the forming of question. ये चीज़ आपको क्वेश्चन बन के नेक्स्ट एग्जाम में आएगा। तो दैट्स वाई आपके पास जो भी कंसेप्ट है, जो भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, उससे जो भी रिलेटेड कंसेप्ट है, वो चीज़ एटलीस्ट माइंड में रहना चाहिए, वहाँ से कोई क्वेश्चन मिस नहीं होनी चाहिए। तो आज की जो है डेट में आज हम लोग साइंस एंड टेक से, उसमें से एक टॉपिक है स्पेस, स्पेस का हम लोग कुछ पीवाईक्यू सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखिए, साइंस के पीवाईक्यू सॉल्व करने में दो बातें मोस्टली ध्यान में रखना है। क्या ये मैंने अक्सर देखा है क्या, आप जब टेस्ट भी बनाएंगे और जो है क्या, और इसके बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी देखेंगे तो आपको दो चीज़ बहुत कॉमन नज़र आएगी स्पेस के टॉपिक में, कि स्पेस में यदि कोई डेट दिया है, पार्टिकुलर डेट ऑफ लॉन्च, कोई ईयर उसमें दिया हुआ हो, कोई फिगर दिया हुआ हो कि जैसे ये अर्थ है, लो अर्थ एटमॉस्फेयर की हाइट इतनी है, तो वो चीज़ मोस्टली क्या होता है, रॉन्ग होता है। 95% केस में डेट, ईयर और फिगर जो है वो गलत होगा। और जो टेक्निकल स्टेटमेंट है, कोई भी काफ़ी थोड़ी डिटेल्ड में टेक्निकल स्टेटमेंट दिया हुआ है, वो मोस्टली करेक्ट होगा। तो क्या बातें ध्यान में रखनी है साइंस एंड टेक के में स्पेस टॉपिक का क्वेश्चन बनाते समय, कि उसमें से जो है डेट, ईयर, फिगर 95% गलत होगा और जो है क्या टेक्निकल स्टेटमेंट मोस्टली ये करेक्ट होगा। चलिए अब स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है, satellite used for telecommunication relay are kept in geostationary orbit. Geostationary orbit में कह रहा है क्या, तो वो जो सैटेलाइट जियो स्टेशनरी ऑर्बिट में टेलीकम्युनिकेशन सैटेलाइट को फिट करते हैं, इसकी क्या क्या इस ऑर्बिट की खासियत है, मीन्स तो ऑप्शंस हमारे पास है geosynchronous orbit, circular orbit, orbit lies in place of earth's equator और ये वाली हाइट। देखो, अभी हमने एक चीज़ बात किया था, जो एग्जैक्ट फिगर होगा साइंस में मोस्टली गलत होगा, ठीक है। बट उस, उस जगह जाने से पहले थोड़ी सी हम लोग एक्चुअली इस क्वेश्चन में geostationary orbit है, बहुत से लोगों को, आप लोगों को कंफ्यूजन होती होगी what is geostationary orbit and what is geosynchronous orbit. तो एक बार पहले इसको देखते हैं क्या होता है, फिर इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। ठीक है, देखो हमारा जो अर्थ है, अर्थ के चारों ओर हम सैटेलाइट को क्या करते हैं, हम जैसे कि ये हमारा अर्थ है तो हम लोग सैटेलाइट को अर्थ से ऊपर भेजते हैं। क्यों? हो सकता है कि यहाँ पे टावर लगा के हम लोग जो है ये टेलीकम्युनिकेशन का काम कर लें, बट नो, यदि हम लोग यदि कम रेंज पे यहाँ पे मान लो सैटेलाइट लगाए तो ये ओनली कम एरिया को कवर करेगा। इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं इसको मैक्सिमम से मैक्सिमम हाइट पे पहुँचा दे ताकि इसकी जो कवरेज एरिया होगी वो बढ़ जाएगी, वो लगभग मोस्ट ऑफ, अ, अर्थ के सरफेस को कवर कर पाए। तो इस, इसलिए जो है हमारे पास हमने जो ऑर्बिट डिज़ाइन किया इस तरीके से। देखो अर्थ की जो है ये हमारा अर्थ, ठीक है, इस अर्थ से one zero one hundred and sixty kilometre तक कोई भी सैटेलाइट को हम लोग यहाँ पे लॉन्च नहीं करते हैं, बिकॉज ऑफ यहाँ पे ढेर सारी क्लाउड्स हैं, एटमॉस्फेरिक इवेंट होती है, तो वो इसमें जो है क्या, अ, हिंड्रेंस प्रोवाइड कर सकती है। तो जो हमारा जो ऑर्बिट स्टार्ट होता है जहाँ पे मोस्टली सैटेलाइट को रखा जाता है, तो फर्स्ट लेवल होता है लो अर्थ ऑर्बिट, सेकेंड होता है medium earth orbit and third होता है आउटर अर्थ ऑर्बिट। एक यहाँ पे ये जो लाइन दी हुई है, इस लाइन की बहुत बड़ी वैल्यू है। ये, ये एक क्रिटिकल पॉइंट है, जिस पॉइंट पे डिमार्केशन पॉइंट कि ये, ये अर्थ से लेके जो है इसकी हाइट 350786 किलोमीटर है। क्या ऐसा बात है जो एग्जैक्ट ये फिगर पे ये हाइट दिया हुआ है? देखो इस हाइट पे यदि कोई पार्टिकल मूव करती है अर्थ के चारों ओर, कहाँ से? अर्थ से, ये हमारा अर्थ है, अर्थ से यदि ये इस हाइट पे मूव करेगा 35786 किलोमीटर, तो इसकी जो ऑर्बिटल टाइम पीरियड होगा, जिसको कि ओटीपी कहते हैं, नॉट मोबाइल वाला ओटीपी, ओटीपी मतलब कि एक बार यदि सैटेलाइट यहाँ पे कोई रहती है या सैटेलाइट की जगह कोई भी चीज़ रहेगी, इसको यहाँ से कंप्लीट एक रिवॉल्व करने में 24 आवर लगता है। और अब आपको समझ में आ रहा होगा कि ये 24 आवर क्यों, क्योंकि अर्थ भी हमारे जो अपने एक्सिस पे रोटेट करने में ये 24 आवर लेता है। इसका मतलब है यदि किसी सैटेलाइट को इस प्लेस पे जाके रखा जाए तो क्या होगा, इस प्लेस पे रखने से वो अर्थ के साथ-साथ मूव करेगा, जिसके कारण अर्थ पे उसकी जो पोजीशन ऑलवेज स्टेशनरी रहेगी, मीन्स उस एरिया को वो ऑलवेज कवर करेगा। यही ये चीज़ इसमें मेजर इस पॉइंट की वैल्यू है। देखो अब जो है हमारे पास जो है दो तरह की ऑर्बिट होती है। अर्थ के बाहर ये अर्थ है, ठीक है, इस अर्थ से जो भी चीज़ इस, इस हाइट पे, आ, मान लेते हैं, ये जो अभी हाइट हमारी थी, कितनी थी हाइट, ये, ये हाइट थी three five seven eight six kilometre. तो इसके चारों ओर अर्थ का ये जीरो डिग्री equator हो गया, तो इस एंगल पे जो भी मूव करेगा तो उसको कहेंगे geosynchronous orbit, ठीक है। इस हाइट पे जो भी सैटेलाइट मूव करेगा तो इस ऑर्बिट का नाम है geosynchronous orbit. तो हम लोग कैसे, मान लो कि ये सैटेलाइट ऐसे यहाँ से, यहाँ से मूव कर रही है, तो इसकी एंगल जो निकालते हैं हम लोग equator से कंपैरिजन करके उसका एंगल निकालते हैं। तो हो सकता है कि कोई सैटेलाइट अर्थ को जो है इस तरीके से ऐसे मूव करता हो, इस हाइट पे है ऐसे अर्थ मूव करता हो, कोई अर्थ को इस तरीके से मेजर करता हो। तो जब इसकी आप एंगल निकालेंगे equator से कितने डिग्री पे मूव कर रहा है, equator से कितने डिग्री पे मूव कर रहा है, तो इसमें जितनी पॉसिबल एंगल हो सकती है, all possible angle with respect to equator, तो वो सभी आ जाएगा geosynchronous orbit में। बट एक स्पेशल केस इसका हो सकता है कि geosynchronous में मतलब क्या बोल रहे हैं, थीटा की ऑल वैल्यू, ऑल पॉसिबल, जित यहाँ पे हो, इधर पे हो, कितने भी एंगल पे पॉसिबल हो, वो सभी geosynchronous कहलाएगा। लेकिन इसमें से जब थीटा की वैल्यू जीरो हो, मतलब equator के ये पैरेलल में मूव करे, जब ये equator से पैरेलल में मूव करे, मतलब equator से ये एंगल जीरो डिग्री बनाए, तो यही geosynchronous specially called geostationary, ठीक है। जियो ऑल geosynchronous जो होगी उसकी कोई ना कोई अलग अलग डिफरेंट ऑल पॉसिबल एंगल होगी with respect to equator. But जो geostationary होगा उसका थीटा जीरो डिग्री होगा बिटवीन ऑर्बिट एंड equator, ठीक। तो ये चीज़ दी हुई है और इसकी डिस्टेंस कितनी है, three five seven eight six kilometre. इसका मतलब हम कह सकते हैं geostationary orbit एक स्पेशल टाइप का geosynchronous orbit है जो कि, अ, जिसकी एंगल जीरो डिग्री है, मतलब पैरेलल टू equator है। अब एक बार क्वेश्चन के स्टेटमेंट को देखते हैं। तो ये क्वेश्चन कह रहा था क्या, जो geostationary orbit है वो इटसेल्फ geosynchronous है, बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि ये ऑल पॉसिबल एंगल है और ये इसी का एक स्पेशल केस है। उस स्पेशल केस में यदि ये पैरेलल होता है तो फिर क्या है कि, अ, ये geostationary बन जाता है। तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है। सेकंड, ऑर्बिट इज सर्कुलर है। हाँ, ऑब्वियसली हर ऑर्बिट जो होती है वो सर्कुलर ही होती है, ठीक है। तो ये हो गई।
सेकेंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है। Orbit lies place earth equator, यही तो जियो स्टेशनरी से खा-, बनाता है, geosynchronous से geostationary बनता है ताकि वो equator के पैरेलल होता है, तो ये भी स्टेटमेंट सही है। और ये वाली लाइन, ये क्या था, हमने देखा कि ये वाली पॉइंट गलत है बिकॉज इसकी हाइट कितनी है 35786 किलोमीटर, तो यहाँ पे ये गलत दिया हुआ है, तो ये ऑप्शंस कट जाएगी। अब याद कीजिए हम लोग स्टार्टिंग में क्या डिस्कस किए थे कि जो डेट ईयर फिगर होगा वो चीज़ 95% केस में इनकरेक्ट होता है। ये 2011 की क्वेश्चन थी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो 4 ऑप्शन डिलीट हो गया, तो आंसर ए हो जाएगा। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि एक artificial satellite orbiting around earth doesn't fall down, this is so because attraction of earth. मतलब कि कोई कह रहा है कि यदि एक कोई सैटेलाइट है ये आउटर सरफेस में, आउटर ऑर्बिट में मूव कर रहा है तो ये गिरता नहीं है बिकॉज जो है कि इसका रीज़न क्या है। तो इसके रीज़न में उन्होंने 4 रीज़न दिया है, क्या अप्रोप्रिएट स्टेटमेंट होगा। पहला कर रहा है क्या, attraction of earth doesn't exist at such distance, कि इस डिस्टेंस पे अर्थ की ग्रेविटी लगती ही नहीं है। ये क्या सवाल हुआ, अर्थ के ऑर्बिट में हो और अर्थ अपना अट्रैक्शन पावर ना लगाए, तो इसके तो बिल्कुल ही ये गलत है कि अर्थ तो अपनी अट्रैक्शन पावर लगाएँगी ही, अपनी ग्रेविटेशन पावर लगाएगी। फिर क्या कहता है, is neutralised by attraction of moon, मतलब ये यहाँ पे हमारा अर्थ हुआ, मीन्स अर्थ इसे इधर से खींच रहा है और यह इधर आउटर सरफेस पे मून है, वो मून इसको इधर खींच रहा है, ये न्यूट्रलाइज कर दे रहा है। तो मतलब क्या बाकी प्लेनेट क्या हवा लगाने जाएगा, बाकी भी प्लेनेट तो है, मून है और सॉरी उसके बाद मार्स है, जुपिटर है, वो सब भी तो अपना अट्रैक्शन लगाएगा, तो रेस्ट ऑफ प्लेनेट भी इसे अपनी ओर खींचेगा। तो उसके बाद ये दो स्टेटमेंट में पहले इसको समझते हैं। देखो कोई भी चीज़ को मूव करने के लिए circular orbit में फिजिक्स क्या कहता है, फिजिक्स कहता है इसे मूव करने के लिए दो फोर्स चाहिए। एक फोर्स जो होगा इसे सेंटर की ओर लगेगा जिसे Centripetal force कहते हैं, और एक फोर्स इसके सेंटर के बाहर लगेगा जिसे Centrifugal force कहते हैं, fugal F and centripetal toward centre. तो Centripetal force, और देखिए अब उसके बाद ये दो फोर्स कैसे सैटेलाइट में प्रोवाइड होती है। अर्थ की जो अट्रैक्शन पावर है, अर्थ की अट्रैक्शन पावर है, ये इसे प्रोवाइड करती है Centripetal force. और सैटेलाइट के पास अपनी एनर्जी रहती है, अपनी इंजन रहती है, अपनी स्पीड रहती है, जिसकी वजह से जो सैटेलाइट की जो स्पीड होती है ये स्पीड प्रोवाइड करती है Centrifugal force. ये दोनों फोर्स के बैलेंस होने के कारण क्या होता है, सैटेलाइट मूव करता है। तो इसकी करेक्ट ऑप्शंस ये होगी कि जो ये जो सैटेलाइट की जो, सॉरी अर्थ की जो अट्रैक्शन पावर है वो इसको एक नेसेसरी एक्सेलरेशन प्रोवाइड करता है। Acceleration is equal to rate of change of velocity, जिसकी वजह से ये सैटेलाइट मूव कर पाता है। ठीक है, इसकी देखते हैं एक्सप्लेनेशन तो कहता है क्या, attraction of, attraction of earth provides the necessary acceleration for its motion. कहता है an artificial satellite revolve round the earth under the centripetal acceleration. Centripetal मतलब क्या, जो टुवार्ड्स दी अर्थ, अर्थ की सेंटर की ओर जो है, जो सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन लगती है उसकी वजह से आर्टिफिशियल सैटेलाइट मूव कर पाता है। कहता है speed must be great enough, तो कहता है क्या उसके बाद स्पीड मस्ट सैटेलाइट की ग्रेट इनफ होना चाहिए to bring satellite back to earth. मतलब, अ, कि ऐसा इससे आसान भाषा में ऐसे समझते हैं क्या, देखो आपको एक चीज़ पता है, यदि सैटेलाइट की स्पीड बहुत मैक्सिमम होगी तो वो अर्थ के ग्रेविटी को ही छोड़ देगा, ठीक है। और उसके बाद कहता है क्या, इसकी स्पीड जो है इतनी होनी चाहिए कि ये gravity doesn't bring satellite back to earth, जिसकी वजह से ना ही कम स्पीड करना है, कम स्पीड होगा तो क्या होगा, सैटेलाइट फॉल टू अर्थ आ जाएगा, यदि जा अधिक होगा तो अर्थ के ऑर्बिट को ही छोड़ देगा, तो ऑप्टिमम होनी चाहिए, ठीक है। कहता है speed which is provided by rocket is the source of centrifugal force. जो हमने भी देखा, ये जो Centrifugal force है, ये आउटर साइड ये कौन लगा रहा है, तो ये, ये रॉकेट लगा रहा है। तो क्या कहता है, the speed which provided by rocket is the source of centrifugal force और attraction of earth hold it, पकड़ के उसे रखता है कि वो मूव अवे ना कर जाए because of this centrifugal force. मतलब रॉकेट अपनी फोर्स बाहर की तरफ लगा रहा है तो उसकी वजह से भाग भी तो सकता है, तो अर्थ बोलता है रुको रुको कहाँ जा रहा है, उसको पकड़ के रखता है वो। ये इसमें क्या कह रहा है क्या, ये कुछ स्पेसक्राफ्ट की एक मिशन को यहाँ पे दिया हुआ है और उससे रिलेटेड यहाँ से इसका क्या पर्पस था पूछ रहा है, ठीक है। सबसे फर्स्ट है कसीनी हाइजेंस, अ, ये मिशन था, ठीक है। ये दोनों, अ, एक्चुअली आपको इसके बारे में दो चीज़ तो इसमें से बहुत कॉमन है, वॉयजर 1 एंड वॉयजर 2 और मैसेंजर, ठीक है। वॉयजर 1 एंड वॉयजर 2 आउटर स्पेस के लिए था। कसीनी थोड़ी सी बहुत, अ, एक्चुअली मुझे भी नहीं पता था इसके बारे में, तो मैंने इसे स्टडी किया। तो देखो कसीनी मिशन जो है ना, वो कसीनी मिशन नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी और इटालियन स्पेस एजेंसी, इस तीनों का ज्वाइंट वेंचर था कसीनी मिशन, ठीक है। ये दोनों जो इसमें कसीनी और हाइजेंस है, ये जो कसीनी थे वो इटली के, इटली के एस्ट्रोनॉमर थे और हाइजेंस जो थे ये डच के जो है, ये डच के, अ, एस्ट्रोनॉमर, मैथमेटिशियन, साइंटिस्ट थे ये, ठीक है। ये उसके बाद जैसे कि अभी हम लोगों ने भी एक मिशन छोड़ा था, जैसे हमने मून पे चंद्रयान 2 भेजा था, जिसमें कि जैसे विक्रम था, विक्रम उसमें लैंडर था। लैंडर और रोवर क्या होता है किसी भी सैटेलाइट का, जब आप किसी सैटेलाइट को ऊपर भेजते हो तो कोई पार्ट क्या होता है, एक पार्ट को आप उस, उसके सरफेस पे उतारते हो, जो सरफेस पे किसी भी अनदर प्लेनेट के, जैसे हमने मून पे भेजा था तो जो मून के सरफेस पे लैंड किया तो उसको कहते हैं लैंडर। और जो इसके ऊपर ही रह के, दूर से ही रह के इसको स्टडी करेगा गोल गोल घूम घूम के, उसे बोलेंगे रोवर। रोवर मतलब घूमना, ठीक है। तो जो हाइजेंस था ये लैंडर था, इसके नाम से उसे रखा गया था। जो कहाँ पे लैंड किया था, तो ये लैंड किया था, अ, सैटर्न पे, जिसका कि जो लार्जेस्ट मून है, मून मतलब सैटेलाइट, सैटर्न की जो लार्जेस्ट उपग्रह मून थी वो जो टाइटन थी, टाइटन पे लैंड किया था, अ, ये, ये लैंडर। और कसीनी रोवर था जो कि उसको बाहर से ही ऑब्जर्व करता, उसकी पिक्चर लेता। इसने करीब इस ये प्रो, ये लॉन्च हुआ था 1997 में और 7 साल लग गया इसको अर्थ से सैटर्न तक पहुँचने में। 2004 में वो इसके ऑर्बिट में पहुँचता है, सैटर्न के ऑर्बिट में 2004 में पहुँचता है और 2017 में, अ, तक वो एक्टिव रहा और उसकी जो है कि फ़ोटोग्राफ लेता रहा। लास्ट में इस सैटेलाइट की फ्यूल ख़त्म हो गई तो फिर इसको ख़त्म कर दिया गया और उसी के इन्वायरमेंट में, अ, ये ख़त्म हो, डस्ट बन के गिरा दिया गया इसे। 2017 इसकी लास्ट डेट थी सर्विस की, ठीक है। तो इसमें क्या कहता है क्या, तो हाँ ऑप्शंस नंबर ये थी। तो कसीनी हाइजेंस जो कहता है क्या, orbiting the Venus and transmitting Earth, तो ऑब्वियसली ये फैक्ट गलत है यहाँ पे, वेनस को करने के लिए वो नहीं गया था। तो ऑप्शंस 1 यदि एलिमिनेट करते हैं तो 1 यदि गया तो करेक्ट स्टेटमेंट पूछ रहा है, ठीक है। तो 1 तो पहले बात यहीं से खत्म हो गया, यहाँ 1 यहाँ भी खत्म हो गया, ऑल ऑफ दीज नहीं होगा, डायरेक्टली आप 2 एंड 3 पे जा सकते हैं। ऐसे भी ये वॉयजर तो काफ़ी फेमस है जो कि आउटर सोलर सिस्टम को स्टडी करने के लिए हमारे पास ये, ये, ये मिशन था। तो ये हम हो रहा और इसकी एक बार डिस्क्रिप्शन में ये देख लेते हैं। देखो कहता है क्या, मैसेंजर जो था, Messenger is a robotic NASA spacecraft का मिशन था ये, जो कि which orbits the Mercury, Mercury को ऑर्बिट करने के लिए मैसेंजर को एम एम से हम लोग याद रख सकते हैं, मरकरी को स्टडी करने के लिए गया हुआ था। It is the first aircraft to do so, और इस, इस टाइप के मतलब मरकरी को स्टडी करने के लिए फर्स्ट एयरक्राफ्ट था। Its main function is to do mapping and investigating the Mercury, Mercury के सरफेस को मैपिंग करने के लिए, उसे इन्वेस्टिगेट करने के लिए ये मैसेंजर को भेजा गया था, बाय नासा के द्वारा भेजा गया था। सेकेंड है वाइजर 1, और वाइजर 1 के बाद वाइजर 2 लॉन्च किया गया था by NASA to study outer solar system, ठीक है, आउटर सोलर सिस्टम को स्टडी करने के लिए। Voyager 2 went on the explore of Uranus and Neptune. एक चीज़ कि आउटर सोलर सिस्टम किसे कहते हैं, देखो हमारे पास यदि ये सन है, ठीक है, ये है हमारे पास सन, तो Mercury when my very efficient mother, Just served us nuts. ये मार्स के पहले तक ये ये वाली ये ये जो चार प्लेनेट है इसे हम लोग कहते हैं इनर प्लेनेट, और ये सारे जो जो जोवियन प्लेनेट जो आउटर प्लेनेट भी कहते हैं, तो आउटर सोलर सिस्टम में से हम लोग रहते हैं। तो इसमें से जो वॉयजर था वो यूरेनियस और नेपच्यून को स्टडी करने के लिए गया था। Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, तो इस दोनों को स्टडी करने के लिए वॉयजर गया टू गया हुआ था, Uranus and Neptune. And still the only spacecraft to have visited those outer planet. और इस तरह का अभी तक में भी जो है क्या वो सिर्फ वॉयजर ही है जो यहाँ तक पहुँच के इसको स्टडी कर रहा है, ठीक है। एंड, uh, उसके बाद सैटर्न तक कौन सा गया था? इससे पहले जो हमने देखा जो कशिनी हाइजेंस था वो सैटर्न पे गया था, और उससे भी आगे Voyager one and Voyager two Uranus and Neptune तक गया। और पेयर वन तो हमने देखा गलत ही था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है क्या, in which of the following activities are Indian remote sensing satellite are used. क्या कहता है, इंडियन रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट। देखो जब भी एक वर्ड आए रिमोट सेंसिंग, तो रिमोट मतलब क्या होता है? रिमोट मतलब दूर। जैसे आपके हाथ में रिमोट होती है टीवी की, क्या करते हैं आप दूर से रह के उसे कंट्रोल करते हैं। और सेंसिंग मतलब टेकिंग फोटोग्राफ, ठीक है, फोटो लेके उसे स्टडी करना कि क्या चीज़ कैसे हो रहा है, उसे कहते हैं रिमोट सेंसिंग। तो इंडियन रिमोट सेंसिंग कोई भी सैटेलाइट होगा उसको किस पर्पस के लिए आप यूज कर सकते हैं, बिल्कुल कॉमन सेंस, ज़रूरत नहीं है कि UPSC का नॉलेज यहाँ पे हो। देखिए यदि वो रिमोट सेंसिंग है, वो फोटोग्राफ लेता है, तो क्या-क्या पॉसिबिलिटी हो सकता है। असेसमेंट ऑफ क्रॉप प्रोडक्टिविटी बिल्कुल कर सकता है, ये देखेगा कि किस जगह पूरी क्रॉप में, अ, जो है क्या, अ, पानी की ज़रूरत है, कहाँ पे फर्टिलाइज़र की ज़रूरत है, वो पिक्चर से स्टडी कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं। Locating ground water resource, ground water resource ये भी कर सकता है। इसमें मतलब ऑप्शन अभी देख रहे हैं क्या पॉसिबिलिटीज़ क्या क्या है। मिनरल एक्सप्लोरेशन, कहाँ पे कौन सी मिनरल, मिनरल है, पिक्चर लेके उसको स्टडी कर सकते हैं। ट्रैफिक स्टडी बिल्कुल ये भी हो सकती है। लेकिन यहाँ पे एक ऑप्शन है टेली कम्युनिकेशन। आप बताइए फोटो खींच के टेली कम्युनिकेशन कैसे होगा, नहीं हो सकता। तो ऑप्शन फोर को यदि हम एलिमिनेट करते हैं, फोर यहाँ पे है, फोर यहाँ पे है, मतलब क्या हो गया, फोर ये ख़त्म हो गया, ये ख़त्म हो गया, और वन टू थ्री की तो पॉसिबिलिटी हो रही है ना, तो वन टू थ्री है, तो यानी कि option number A is the right answer. ठीक है, इसे आप पढ़ लीजिएगा, बहुत आसान क्वेश्चन था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है क्या AstroSat the astronomical observatory launched by India, ये इंडिया के द्वारा जो एस्ट्रोसेट लॉन्च किया गया था Which of the following statements are correct. ठीक है, फिर से याद कीजिए, फर्स्ट में अभी हम लोगों ने क्या बात किया था, साइंस एंड टेक का फिगर जो होता है वो कम्प्लीटली 95% में गलत हो सकता है। यदि आपको नहीं आता हो तो आप रिस्क ले सकते हैं, because 95% is a big ratio. क्या कर रहा है कि AstroSat is a 2000 K G satellite placed in the orbit at इतनी किलोमीटर दिस दिस दिस। आप मान लो ये स्टेटमेंट गलत ही होगा। ठीक है, यदि हम 2 को एलिमिनेट करते हैं, 2 मेरा गया, 2 मेरा गया, अब 1 बचा। Other than USA, Russia, India is the only country to have launched this similar observatory into space. देखिए इसमें एक्चुअली ये थोड़ी सी इसके लिए नॉलेज चाहिए होगी तभी ये क्वेश्चन बनेगा। तो इसमें क्या था, पहले यूएसए ने बनाया था, यूएसए के बाद रसिया, रसिया के बाद एक और कंट्री इस तरह का एस्ट्रोसेट जो है वो जापान ने बनाया, फिर जापान के बाद इंडिया बनाया। तो ये भी स्टेटमेंट क्या है, गलत। ठीक है, कोई भी जो फैक्ट टाइप की क्वेश्चन होगी, फैक्चुअल क्वेश्चन होगी वो, तो ये भी ऑप्शंस गलत है, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, एस्ट्रोसेट के बारे में थोड़ी सी देख लेते हैं। व्हाट इज, देखो इंडिया ने लॉन्च किया एस्ट्रोसेट को 2015 में लॉन्च किया। ठीक है, 15 में एस्ट्रोसेट लॉन्च हुआ विद दस, और जब ये इतनी सक्सेस रही इंडिया के लिए, ग्रेट सक्सेस रहा एस्ट्रोसेट, तो एस्ट्रोसेट उसी समय इसरो ने ये, अ, ऐलान कर दिया कि हम लोग जो है एस्ट्रोसेट 2 भी लॉन्च करेंगे। ठीक है, ये क्या है, ये स्पेस को ऑब्जर्व करता है, स्पेस ऑब्जर्वेटरी। ठीक है, आपको स्पेस को ऑब्जर्व करनी है तो ज-, कभी भी जब आप स्पेस को ऑब्जर्व करते हैं तो वो उसके लिए आपको जो है क्या, अ, जो भी सन से रे आ रही है, मीन्स जो भी सन की रे है, जैसे एक्स रे हो गया, गामा रे हो गया, अ, अल्ट्रावायलेट रे हो गया, विजिबल रे हो गया, ये सभी चीज़ को आप कैसे स्टडी करते हैं, उसके लिए आपको वेवलेंथ चाहिए। डिफरेंट डिफरेंट जो लाइट है उसकी वेवलेंथ या रे है उसकी वेवलेंथ अलग होती है, उस वेवलेंथ से आप उसकी प्रॉपर्टी को स्टडी करते हैं। जनरली, अ, मतलब ऐसा है कि कोई भी सैटेलाइट, आप एक चीज़ और यहाँ पे थोड़ी छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, जैसे मान लो ये एक सैटेलाइट, मतलब ये, ये कोई प्लेनेट है, मान लेते हैं ये मून है, एक सैटेलाइट ऊपर गया हुआ है। आपको कैसे लगता होगा कि ये सैटेलाइट जो है सब कुछ पता कर लेता है कि इस पे कौन सी मेटल मिल रही है, मतलब सपोज दैट यहाँ पे गोल्ड डिपॉजिट है, कैसे सैटेलाइट को पता चल जाएगा ये गोल्ड है पिक्चर लेने से? तो सारी कहानी जो खेल होती है वो होती है फ्रीक्वेंसी पे। किस पे डिपेंड करती है? फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है। ये फ्रीक्वेंसी क्या करता है, फ्रीक्वेंसी यहाँ से सपोज करो एक फ्रीक्वेंसी भेजा और ये फ्रीक्वेंसी और इसको जब ये वापस यहाँ से टकरा के ऊपर जाएगा तो यहाँ पे डिटेक्ट करने के लिए मेरे पास डिटेक्टर लगा हुआ है। ठीक है, यहाँ पे एक डिटेक्टर लगा हुआ है और हर फिर चीज़ यदि, और ये फ्रीक्वेंसी इस तरह से सेट है, इसको पहले से पता है, इस तरीके से हमने डिज़ाइन किया है, यदि ये गोल्ड से टकराएगा तो इतने सेकेंड में और इस तरह से रिटर्निंग फ्रीक्वेंसी होगी, यदि ये मान लेते हैं सोडियम से टकराएगा तो इसकी फ्रीक्वेंसी ऐसी होगी, मतलब उस तर, या पानी से कैसे पता करेंगे कि यहाँ पे पानी है या नहीं है, तो पानी को यदि पानी में ये फ्रीक्वेंसी मिलेगा तो वो अलग तरह का बिहेवियर show करके ये वापस जाएगा। इससे डिटेक्ट करके हम लोग एक अनुमान लगाते हैं क्या कि वहाँ पे ये चीज़ हो सकता है। तो स्पेस ऑब्जर्व करने के लिए ये जो था मल्टी वेवलेंथ स्पेस ऑब्जर्वेटरी था, पहले यूएसए, रसिया, जापान के बाद इंडिया ने इसे लॉन्च किया था। ठीक है, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और एक्चुअली ये P S L V XL से लॉन्च किया गया था। पी एस एल वी क्या है? पी एस एल वी एक लॉन्च व्हीकल है, जैसे आप समझ लो रॉकेट जो आप दिवाली में फुलझड़ी लाते हो, कितनी दूर तक जाएगी ये डिपेंड करेगा आपका रॉकेट कितना बड़ा है। XL P S L V series का सबसे बड़ा रॉकेट है, ये एक्स्ट्रा लार्ज इसे कहते हैं। जैसे आप कपड़ा लेने जाते हो एक्स्ट्रा लार्ज, उसी तरीके से ये पी एस एल वी का एक्स्ट्रा लार्ज वर्जन है, जिसमें कि स्ट्रैप ऑन लगे रहते हैं साइड से और सारे रॉकेट लगे होते हैं, जिसको एक्स्ट्रा फ्यूल प्रोवाइड करता है टू गो मैक्सिमम डिस्टेंस। ठीक है, अब स्पेस को ऑब्जर्व करना है तो थोड़ी लो अर्थ ऑर्बिट में रहेंगे, उसको बहुत ऊपर जानी होगी, और जब बहुत ऊपर जानी होगी तो एनर्जी अधिक चाहिए। ठीक है, ये चीज़ है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है Mangalyaan के बारे में। ठीक है, Mangalyaan काफ़ी फेमस इंडिया का one of the greatest achievement of इस, ISRO, one of the greatest achievement, amazing program थी ये Mangalyaan. हम लोग पहली बार में Mangalyaan में सक्सेस हुए और पूरी दुनिया ने हमारा लोहा माना कि yes India can do it. देखो तो क्या कहता है, Mangalyaan लॉन्च्ड बाय इसरो, ठीक है, is called Mars Orbiter Mission. Yes obviously इसका नाम था Mars Orbiter Mission. Made India the second country, इसने Mangalyaan ने इंडिया को क्या बनाया, सेकेंड कंट्री बनाया, दूसरा ऐसा कंट्री बनाया to have a spacecraft orbit Mars after USA. This is also completely current. USA के बाद से इंडिया ऐसा कंट्री था जिसने Mangalyaan में सक्सेसफुल रहा। Made India the only country to be successful in the making spacecraft orbit orbiting the Mars in the very first attempt. Yes, पूरी दुनिया ने इसे न्यूज़ में कवर किया कि इंडिया ने अपनी पहली अटेम्प्ट में एक कप चाय की कीमत में हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने कहा था जितनी आप एक कप चाय पीते हो उतनी यदि एक इंडियंस की पैसे को ऐड किया जाए तो उतनी कम पैसे में हम लोगों ने Mangalyaan बना दिया था। एक्चुअली ये कोई ग्रेटनेस नहीं था हमारा, हाँ ऑब्वियसली ग्रेटनेस था, लेकिन एक्चुअली इतना कम कॉस्ट इसलिए पड़ा ना, हॉलीवुड के मूवी से भी कम पड़ा, आई थिंक 500 करोड़ के समथिंग में पड़ा था। तो रीज़न ये था कि हमने उसमें इक्विपमेंट ही नहीं डाला, इसीलिए अभी इसकी जो सबसे बड़ी क्रिटिसिज्म हो रही है, काफ़ी अच्छा। देखिए Mangalyaan के बारे में थोड़ी सी देखते हैं, फिर हम इस पॉइंट पे बात करते हैं।
ठीक है, तो इसका स्टेटमेंट क्या सी करेक्ट होगा, मतलब C is one two three all correct. देखो Mangalyaan क्या था, ये first interplanetary mission from ISRO. ISRO के द्वारा एक पहला ऐसा मिशन था जो इंटरप्लेनेटरी था, अपने प्लेनेट से बाहर जाके इसको स्टडी कर रहा था, Mars पे जाके। इसके वेलोसिटी अभी हम लोग बात किया था 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड है, मतलब अर्थ के ऑर्बिट को छोड़ने के लिए। Why Mars? Mars along with Venus equal to Earth twin. हम लोग मतलब क्या होता है, ये जैसे कि हमारे पास सन है तो सन से काफ़ी गर्म है, ये, ये इस प्लेस तक टू हॉट है और इस प्लेस तक टू कोल्ड है, मतलब काफ़ी ठंड हो जाती है क्योंकि सन से ही सारी एनर्जी मिलती है हमें। तो बट ये बीच वाली जो है जगह, यहाँ पे ऑप्टिमम टेम्परेचर है और इस वाले जगह को ही गोल्डीलॉक जोन कहते हैं। इससे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था यूपीएससी का, what is Goldilocks zone? तो गोल्डीलॉक जोन ऐसा रेंज ऑफ डिस्टेंस जहाँ से कि ऑप्टिमम टेम्परेचर प्रोवाइड हो, ना अधिक गर्मी ना अधिक ठंडा, जिससे आप अच्छे से सर्वाइव कर सकते हो। और इस जोन में तीन प्लेनेट आते हैं, वेनस, अर्थ, Mars. टोटल कितने प्लेनेट होते हैं? My very efficient mother just served us nuts. तो ये इधर का मरकरी छोड़ देते हैं, बाकी इधर का ये, ये इधर चार छूट गया। और ये तीन जो है एक्चुअली यहाँ पे कहते हैं क्या लाइफ पॉसिबिलिटी हो सकती है, बिकॉज गोल्डीलॉक जोन है, ऑप्टिमम टेम्परेचर है। जो बात, बात बची पानी की, तो पानी के लिए ही सारी कहानी अभी तक चल रही है। तो Mars देखिए, Mars को थोड़ी सी एक फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन, Mars को रेड प्लेनेट कहते हैं बिकॉज इस पर फेरिक आयरन थ्री प्लस होती है। इसे Mars को god of war, god of fire भी कहते हैं इन वेस्टर्न कंट्री के लैंग्वेज में। Mars और अर्थ में क्या सिमिलैरिटी है? देखो हम लोग के यहाँ क्या होता है, 24 आवर लगता है वन ड्यूरेशन अर्थ को अपने रोटेशन पे मूव करने में। Mars पे भी अप्रॉक्स यही है, 24 आवर 39 मिनट। ये टिल्टेड 23 एंड हाफ है, जिसकी वजह से सीजन होता है, जिसकी वजह से इन्वायरमेंट इतनी तरह से हमारे पास अलग-अलग इन्वायरमेंट होती है, अलग-अलग सीजन्स होती है, और तो अच्छी खासी बायोडाइवर्सिटी। ये भी टिल्टेड है 25 डिग्री। देखो ये चीज एक तो ये हो गई। <clears throat> फ्लूवियल पैटर्न वहाँ देखने को मिला गया था। फ्लूवियल मतलब क्या कि फ्लूवियल पैटर्न मतलब पानी के कारण जो आपकी लैंडफॉर्म बनती है, इसे फ्लूवियल पैटर्न कहते हैं। तो इससे साइंटिस्ट को लगा कि आप मस्ट भी आज हो या पहले कभी, पहले पानी वहाँ पे मस्ट होगा, कभी ना कभी वहाँ पानी रहा होगा तब तो फ्लूवियल पैटर्न बना हो सकता है। क्या क्या वो आइस है या कुछ और है या अंडरग्राउंड वाटर है। तो इसको स्टडी करने के लिए पूरी दुनिया भी जो है Mars पे मिशन भेज रही है। मिशन हम लोगों ने कब भेजा था? फिफ्थ नवंबर 2013 को भेजा by P S L V C twenty five series से हमने इसे भेजा, पी एस एल वी से, ठीक है। देखो कैसे हमने भेजा था, एक्चुअली क्या होता है ना, एक चीज़ देखो, जैसे कि ये हमारे पास अर्थ है, अर्थ से हमने मान लो यहाँ से क्या किया, ये जो आपको ये थोड़ी सी डायग्राम में ये दिख रही होगी, जो हमने टोटल यहाँ से क्या किया ना, ये अर्थ है, अर्थ से first second three four five six. आप क्या देखते हो, जब कोई चीज़ जैसे सैटेलाइट मूव करती है, स्टार्टिंग में क्या करते हैं, इसको थोड़ा ऐसे ऊपर भेजा, ये चारों बगल मूव कर रहा है। फिर यहाँ से सैटेलाइट फायरिंग करती है, फायरिंग को आप ऐसे समझ सकते हो, ज़बरदस्त वाली एनर्जी अंदर से दिया, एनर्जी दिया, ये इसकी वेलोसिटी थोड़ी बढ़ी, अगले दूर गया। फिर इसने एक बार फायरिंग किया तो फिर इसके बाद क्या हो गया, फिर अगले ऑर्बिट में गया। इस तरीके से करके टोटल सिक्स्थ फायरिंग में, मतलब जब छठा फायरिंग हुआ तो वी अचीव्ड ये वाली डिस्टेंस, कौन सी, ये स्केप वेलोसिटी हमने अचीव कर लिया। स्केप वेलोसिटी पता है क्या कि 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड, एक सेकेंड में इतनी स्पीड उसमें हो जाए कि वो अर्थ की ग्रेविटी को ही छोड़ दे। और इस तरीके से ये वाली कहानी सिक्स्थ शॉट में कन्वर्ट करने के लिए ये करीब 22 दिन इसमें हम लोगों को लग गया। और उसके बाद कहते हैं क्या, जिसको कहते हैं जियोसेंट्रिक फेज, ठीक है। जियोसेंट्रिक फेज में जब ये चले गया उसके बाद फिर जो है सिक्स्थ फायर में हमारे, और मार्स ऑर्बिट में ये कब पहुंचता है, तो Mangalyaan enters the Mars, Martian gravity and revolving around it, ठीक है। ये डेट है जिस दिन हम लोगों ये जो चीज़ जो है वहाँ पहुँच चुका था, ठीक है। 2013 में 5 नवंबर को लॉन्च हुआ और 24 नवंबर 2014 में ये चीज़ वहाँ पे पहुँच गया। देखो Mangalyaan को जो हमने डिज़ायर किया था, हमारा बस जो ये चीज़ था कि डिज़ायर था ओनली कि वो वहाँ पे रहेगा और ओनली 6 मंथ तक वर्क करके हमें डाटा मिलेगा, बट बहुत आश्चर्यजनक कि वो अभी, अभी तक वो वर्क कर रहा है। हमने अभी सेवन्थ एनिवर्सरी उसका सेलिब्रेट किया। और क्रिटिकल इवेलुएशन यदि इस पर किया जाए कि जो अभी हम लोग बात कर रहे थे कि हम बहुत सस्ते में बना दिया, एक्चुअली क्या था, क्या देखो Mangalyaan was the marvel in the engineering, मतलब इंजीनियरिंग में उसकी कोई कंपैरिजन नहीं, सुपर्ब था कि हमने इतनी ज़बरदस्त टेक्नोलॉजी से हमने इस पर ये कर दिया। बट लेकिन ये प्रॉब्लम क्या था, but no exciting science come from from it, इससे कोई रिजल्ट हमें नहीं मिल पा रहा है। बिकॉज क्या था, इसमें जो इंस्ट्रूमेंट और जो एक्सपेरिमेंटल थिंग्स उसमें लगाया था हमने वो मीडियोकर था, मतलब उतनी हाई क्वालिटी की नहीं लगाई, उतनी ज़्यादा सामान भी हमने नहीं लगाई, और जब सामान ही नहीं है तो फिर वो क्या डाटा हमें देगा, हम उससे कुछ, तो ये थोड़ी प्रॉब्लम थी। और Mangalyaan 2 अब एक्सपेक्टेड है बहुत जल्दी, पहले इसकी एक्सपेक्टेड डेट 2022 थी, अब जो है इसे बढ़ा के 2024 कर दिया गया है। और जो कि फिर से ये, ये जो है ऑर्बिटर मिशन होगा, ऑर्बिटर मतलब सिर्फ बाहर रह के ही उसको मूव करेगा, लैंडर इसमें नहीं होगा।
It may involve fresh collaboration और फ्रेंच कोलैबोरेशन, तो फ्रांस से मिल के हम लोग इसमें से कुछ और इसमें इम्प्रूवमेंट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच, मिलते हैं कल।